ज़्यादातर व्यापारी अपने बिजनेस में sales मॉडल के अंदर यह पांच गलती करते हैं जिसके चक्कर से उनको sales के अंदर काफ़ी नुकसान होता है, उनका प्रॉफिट नहीं बन पाता, उनका कैश फ्लो बहुत ज़्यादा डगमगा जाता है, जिसके चक्कर से वो अपने sales को भी मैनेज नहीं कर पाते। नमस्कार, मैं Rajendra Singh रावत स्वागत करता हूं आपका इस ज़बरदस्त पावरफुल वीडियो के अंदर, जिसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं कि sales के अंदर वो पांच ऐसी कौन सी गलती ज़्यादातर व्यापारी करते हैं, ज़्यादातर बिजनेसमैन करते हैं जो बिजनेस कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, जिसको उन्हें इंप्रूव करना चाहिए और साथ में उसको लगातार बेटर बनाते रहना चाहिए। तो अपने इस चार साल के बिजनेस कंसल्टिंग फील्ड के अंदर मैंने जब इन चीज़ों को समझा तो मुझे कुछ चीज़ें समझ में आई जिसके चक्कर से एक व्यापारी sales के अंदर बहुत ज़्यादा गलतियां करता है, जिसको उसे इंप्रूव करना चाहिए। सबसे पहली गलती वह है unable to behave professionally with customer, यानी कि एक कस्टमर से प्रोफेशनल वो नहीं बन पाता, प्रोफेशनली वो बात नहीं कर पाता, उसकी टीम प्रोफेशनली बात नहीं कर पाती, जिसके चक्कर से उसका बहुत नुकसान होता है। देखिए, इसका सबसे बड़ा जो नुकसान होता है ना, क्या होता है, जब आप किसी कस्टमर से प्रोफेशनली बात नहीं कर पाते तो वो आपको सीरियसली नहीं लेता, उसको लगता ही नहीं है कि ये भाई साहब इसका मैं प्रोडक्ट इस्तेमाल करूं या नहीं करूं। क्योंकि अगर आपके टोन में अनप्रोफेशनलिज्म झलक गई, खासकर अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बेच रहे हो जो किसी बिजनेसमैन के लिए, किसी वर्किंग प्रोफेशनल के लिए, जो पढ़ा लिखा आदमी है या फिर जो हाई क्लास का आदमी है, अगर उसको बेच रहे हो तो कभी भी वो अनप्रोफेशनल आदमी से खरीदना पसंद नहीं करता। आपको कैसा लगेगा, आप एक बीस लाख रुपए की कार खरीदने जाओ और वहां पर एक छोटू आपको आके कार के बारे में बताए, वहां पर एक ऐसा आदमी आ जाए जो पढ़ा लिखा ना हो और आपको गाइड करेगा, अरे भैया कार ले लो भैया, बहुत ही ज़बरदस्त कार है भैया, अरे बहुत बढ़िया सही, अरे मज़ा आ जाएगा सर आपको, तो है ना। आप बोलोगे भाई साहब ऐसा करो, चलते हैं, दुआ में याद रखना, कोई दूसरी गाड़ी देखते हैं। तो ये होता है अनप्रोफेशनल व्यवहार, जिससे कस्टमर कभी भी आपको सीरियसली नहीं लेगा, आपका प्रोडक्ट ना खरीदेगा और ना ही किसी को रिकमेंड करेगा कि आप उसका प्रोडक्ट खरीदो। तो तो sales मॉडल के अंदर जब भी आप अपनी टीम को हायर कर रहे हो तो कोशिश आप ये करना कि किसी प्रोफेशनल बंदे को ही हायर करना। अगर वो प्रोफेशनल नहीं है तो उसको प्रोफेशनल बनाने की ट्रेनिंग देना, और कोशिश आप ये करना कि आपको कोई sales के अंदर प्रोफेशनल आदमी ही मिले जो उस बारे में पढ़ाई करके आया हुआ हो, उसको एक्सपीरियंस हो, जिससे आपकी वो sales को डबल कर देगा, क्योंकि उसको अच्छा खासा एक्सपीरियंस होगा और आपको ज़्यादा उसके ऊपर एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे। लेकिन जब भी आप अपने टीम को गाइड करो sales के ऊपर, प्रोफेशनलिज्म के ऊपर, तो सबसे पहले सिखाओ बी पोलाइट, उन्हें पोलाइट होना सिखाओ, कस्टमर से कैसे पोलाइटनेस के साथ बात करते हैं, उन्हें एक्टिव लिसनिंग सिखाओ कि कस्टमर की बातों को सुनते कैसे हैं। ज़्यादातर सेल्समैन क्या करते हैं, वो सुनते नहीं हैं, उनको रटी रटाई स्क्रिप्ट होती है उनके हाथ में, उसको पकड़ के ऐसा ऐसा बोलते हैं, ऐसा बोलते हैं जैसे कि ऐसा लगता है कि वंदे भारत की ट्रेन भाग रही है। जिससे क्या होता है कि कस्टमर बोलता है कि इसने मुझे सुना कि इसने मुझे सुना दिया। काम एंड पेशेंस, कस्टमर को जब सुनते हो ना तो बिल्कुल ही बिल्कुल कामनेस के साथ, बिल्कुल ही शांत होकर और बिल्कुल ही पेशेंस के साथ सुनो। अपनी बातें बोलने के लिए थोड़ा सा समय लगाओ, क्योंकि कस्टमर को जब तक आप सुनोगे नहीं तब तक उसे आप रिजल्ट नहीं दे पाओगे। अभी भी बहुत सारे लोग यहाँ पर बोल रहे होंगे अरे भैया ऐसा थोड़ी होता है, ये नहीं होता, वो नहीं होता। अभी आप सुन नहीं रहे होगे ज़्यादातर लोग।
तो पहले आप अपने थॉट प्रोसेस को थोड़ा साइड रखो, पहले समझो पेशेंस के साथ मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। तो यही आपको अपने सेल्समैन यानी कि अपने sales की टीम को या फिर खुद को आपको समझाना है अगर आप sales में हो। उसी के साथ साथ बी रिस्पॉन्सिव, अपने कस्टमर के साथ रिस्पॉन्सिव होना सीखो। अगर आपसे वो कुछ भी पूछ रहा है व्हाट्सएप के थ्रू, कॉल के थ्रू, तो उसे रिस्पॉन्स करना सीखो, उसे हमेशा रिस्पॉन्सिव रहो, तुरंत उसे वहाँ पर आप जो है उसको जानकारी दो जो जानना चाहता है। हमेशा sales डिपार्टमेंट के अंदर प्रोफेशनल अप्रोच होनी चाहिए आपके कस्टमर के साथ, प्रोफेशनल अप्रोच रहेगी। मैं जैसे क्या कह रहा था, अगर आप प्रोफेशनली अप्रोच करोगे किसी को, अगर मैं आपके बिजनेस के अंदर या फिर मैं आपके सर्विस के अंदर आता हूँ या फिर मैं कुछ खरीदना चाहता हूँ, अगर आप मुझसे बोलते हैं हाय राजेंद्र जी कैसे हैं आप, आइए आपका स्वागत है, बताइए हम आपके कैसे हेल्प कर सकते हैं, फिर मैं आपसे बोलता हूँ, आपसे बातचीत करता हूँ, आप मुझे सुनते हो, जानते हो, समझते हो, तब जाके मुझे आप सॉल्यूशन दोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, क्योंकि हर कोई आज किसी ना किसी को सुनाना चाहता है। तो आप कस्टमर की सुनो, उसको चाहिए क्या, जब आप उसको सुनोगे ना तो आपको पता लग जाएगा कि एक्चुअल में इस बंदे को चाहिए क्या। प्रोफेशनल लैंग्वेज एंड टोन रखो अपनी, प्रोफेशनली आपके जो शब्द होने चाहिए प्रोफेशनली होने चाहिए, ऐसे शब्द नहीं होने चाहिए, उसको लगना ही नहीं चाहिए ये कोई अनप्रोफेशनल आदमी है। मैं एक बार कार देखने के लिए गया, तो कार देखने जब मैं गया तो भाई साहब वो मेरे को बिल्कुल ज़बरदस्ती बेचने के चक्कर में लग गया, अरे भाई ले लो, अरे भाई ले लो, अरे भा... वो भाई भाई पे आ गया। कभी भी भाई भाई नहीं करने आपको कस्टमर के साथ, आप वहाँ पर भाई बंदी निभाने नहीं आए हो, हमेशा सर करके अप्रोच करो। सर मतलब आप उसको रिस्पेक्ट दे रहे हो, आप उसको इज्जत दे रहे हो, तो वो प्रोफेशनल लैंग्वेज होती है, प्रोफेशनल टोन आपकी होती है, आप कैसे बोल रहे हो, क्या व्यवहार है आपका, कितना आप सामने वाले को बेहतर फील करवा पा रहे हो। कहते हैं ना कि ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, तो ऐसे शब्द आपको बोलने जिससे कस्टमर बोले यार वाह, क्योंकि कस्टमर सबसे पहले आपको खरीदता है, आपके सेल्समैन को खरीदता है, तब जाके वो आपके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को खरीदता है। जब भी किसी कस्टमर से बात करो तो उसका नाम लेके उससे बात करो। जैसे अगर आप मुझसे बात करोगे या फिर मैं किसी से बात करूंगा, एग्जाम्पल के तौर पर आपका नाम अमित है, मैं बोलूँगा हेलो अमित जी कैसे हैं आप, तो आपको लगेगा कि क्योंकि देखो ना क्या है, आपको अपना नाम सबसे दुनिया में प्यारा है, आप चाहते हो कि मेरे नाम के अटेंशन केवल मुझे मिलनी चाहिए और मेरा अगर नाम लिया है तो मुझे इज्जत मिलनी चाहिए, तो उसको आप डिजर्व करते हो। तो पहला जो पॉइंट है जिसको sales डिपार्टमेंट के अंदर आपको इंप्लीमेंट करना है और साथ में इस गलती को नहीं करना है जो गलती मैंने आपको बताई sales के अंदर। दूसरी गलती जो sales के अंदर ज़्यादातर व्यापारी करते हैं वह है do not take follow up seriously, यानी कि वो फॉलो अप को बहुत ही लाइटली लेते हैं। उनको लगता है अरे भैया क्या फॉलो अप करना है, कस्टमर आया है खुद फोन करेगा, उसको चाहिए होगा तो। हम सर किसी के पीछे नहीं पड़ते, हमारा सिद्धांत है, हमारे पास कोई कस्टमर आया, अब हम बाबूजी हैं, हमने शोरूम खोल रखा है, हमने बिजनेस खोल रखा है, हमने व्यापार खोल रखा है भाई साहब, है ना, हम तो किसी को फॉलोअप के लिए है ना कॉल नहीं करते, किसी से मिलते भी नहीं है, किसी को है ना जो मैसेज भी नहीं करते, क्योंकि हम तो ईगोस्टिक आदमी है। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा जो ईगो के चक्कर में, जो कस्टमर के साथ बातचीत ना करने के चक्कर में, जो फॉलोअप ना करने के चक्कर में अपना बहुत सारा बिजनेस लूज कर देते हैं। फॉलोअप की ताकत आप ये समझो, अगर आप फॉलोअप करते हो तो आप अपने बिजनेस को पच्चीस से पचास प्रतिशत तक बढ़ा सकते हो, अगर आप फॉलोअप में माहिर हो, अगर आप फॉलोअप करना जानते हो तो।
जिससे क्या होगा, आपका बिजनेस रेवेन्यू बढ़ेगा, आपके पास ज़्यादा पैसा आएगा, कस्टमर के साथ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशन बनेंगे और साथ में उसे कल के दिन आप अपसेल भी कर सकते हो, क्रॉस सेल भी कर सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोग इसको सीरियसली नहीं लेते, वो सोचते हैं कस्टमर को हम कॉल क्यों करें। देखो भाई साहब, कस्टमर को आपको कॉल करना चाहिए। और इसका सॉल्यूशन क्या है, अगर आप फॉलोअप को और भी बेहतरीन बनाना चाहते हो तो तो आपको साइकोलॉजिकल फॉलोअप लेना आना चाहिए। अच्छा मुझे बता दो, आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ या फिर आज आप जिस भी अपने सेलिब्रिटी को, जिस भी आप इंसान को पसंद करते हो, हो सकता है किसी क्रिकेटर को पसंद करते होगे, किसी फिल्म स्टार को पसंद करते होगे, किसी ऑथर को पसंद करते होगे, किसी कोच को पसंद करते होगे, किसी मोटिवेशनल स्पीकर को आप जो है पसंद करते होगे, तो उन्होंने आपके साथ क्या किया? अगर आप उनका कोई कोर्स खरीदते हो, एग्जाम्पल के तौर पर मेरा वीडियो sales का प्रोग्राम है जिसके अंदर मैं आपको हिडन फॉलोअप करना सिखाता हूँ, मार्केटिंग करना सिखाता हूँ, बहना आपको वीडियोस की पावर बताता हूँ, बिजनेस के थ्रू कैसे बिजनेस को रेवेन्यू को आपको ग्रो करना है वो आपको सिखाता हूँ। अगर मैं आज आपको बेचता हूँ और आप अगर मुझे बहुत लंबे टाइम से देखते हुए आ रहे हो, तो मैंने आपके अंदर अपने साइकोलॉजिकल तौर पर एक प्रेजेंस बना दी है। आपको ऐड के थ्रू, वीडियोस के थ्रू, मार्केटिंग के थ्रू, है ना, आपके जो फिल्म स्टार हैं उनके थ्रू आपको कोई ऐड दिखाया जाता है और आप उसे बाय कर लेते हो। जो भी चीज़ें आज आप खरीदते हो, कार खरीदो, फ़ोन खरीदो, घर खरीदो, है ना, आप कोई ज्वेलरी खरीदो या फिर आप कोई किसी ब्रांड के कपड़े खरीदो, आप किसी ना किसी से इन्फ्लुएंस होकर ही उस चीज़ को खरीदते हो। कभी ना कभी आपको वो प्रोडक्ट दिखा होगा, आपने जाना होगा, समझा होगा, नाम सुना होगा, देखा होगा, तभी जाके आज आप खरीदते हो। तो ये साइकोलॉजिकल जो है फॉलोअप होते हैं, वो आपको बेच नहीं रहा है, लेकिन आपको एक मन में कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल तौर पर अपने अपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में फीड कर रहा है। अब ये कैसे होगा, ये देखो करना ना बहुत टफ होता है। इसको अगर आप सीख गए ना साइकोलॉजिकल फॉलोअप को, तो आप बहुत अपना बिजनेस रेवेन्यू ग्रो कर पाओगे। वैसे मैंने अपने वीडियो sales प्रोग्राम के अंदर सिखाया हुआ है, जिसको आप नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। उसी के साथ साथ अपने फॉलोअप को इंप्रूव करने के लिए कभी भी कस्टमर के ऊपर दबाव मत डालो कि सर ले लो ले लो ले लो, है ना। कई बार क्या होता है कि हम कस्टमर को परेशान कर देते हैं, उसको नंबर बेचारे को ब्लॉक करना पड़ जाता है। कस्टमर को थोड़ा समय दो, उसको इन्फॉर्मेशन भेजो, उसको जानकारी भेजो, उससे समय समय पर बात करते रहो कि सर आपका क्या फैसला है, आपने क्या फैसला लिया, आपको कहाँ पे समस्या आ रही है, क्या जानकारी आपको मैं दे नहीं पाया, कहाँ पे आपको है ना जो कमी लग रही है, क्यों आप अपना डिसीजन ले नहीं पा रहे हैं, कहाँ पर आपको समस्या आ रही है। इस तरह से जब आप अपने कस्टमर का फॉलोअप लोगे तो वो बहुत बेहतरीन फील करता है और साथ में आपको अच्छी तरह से जानता भी है और आपका प्रोडक्ट यूज़ करना भी चाहता है। उसी के साथ साथ फोमो की स्ट्रैटेजी भी यूज़ करो, यानी कि फियर ऑफ मिसिंग आउट। अगर आप फोमो की अपनी स्ट्रैटेजी को यूज़ करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। देखो क्या है ना, हम सब कुछ खोने से डरते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं अपने प्रोग्राम से रिलेटेड आपको फियर ऑफ मिसिंग आउट करवाऊं, कैसे करवाऊंगा? मैं आपसे कहूंगा ये केवल और केवल पूरे भारत का पहला ऐसा नंबर वन कोर्स है जो इतने कम प्राइस के अंदर आपको ऑफर किया जा रहा है, और ये ऑफर इसी महीने के लिए है। अगले महीने अगर आप इसे एनरोल करोगे तो आपको ये ऑफर नहीं मिलने वाला, जिसके अंदर आपको लाखों रुपए की जो ट्रेनिंग दूसरे लोग कराते हैं वो आपको केवल महज कुछ पैसे के अंदर आपको देखने को मिलेगी, जिससे आप अपने पैसे भी बचा पाओगे, अपना टाइम भी बचा पाओगे और आपको बेहतरीन नॉलेज कम प्राइस के अंदर मिलेगी। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो आज आपके पास ऑफर आपको वैलिड है, तो आज आपको ये ऑफर मिल रहा है। अगर आप इसको कल बाय करते हो तो कल इसके प्राइसेस डबल हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं आपके मन के अंदर एक फियर ऑफ मिसिंग आउट आएगा कि यार ऐसा करता है, ले लेते हैं ले लेते हैं ले लेते हैं। ज़्यादातर लोग यही करते हैं आपके साथ। जो भी चीज़ आप खरीदते हो ना, फेयर ऑफ मिसिंग आउट के चक्कर से ही खरीदते हो आप। आपको लगता है कि यार मेरे पास नहीं है, या फिर ये मेरे हाथ से निकल जाएगा, या फिर मुझे इसकी ज़रूरत है, या फिर आपने कहीं से नाम सुना होगा, है ना, या फिर किसी ने आपको अप्रोच किया होगा कि सर क्या समस्या आ रही है, क्या दिक्कत आ रही है, क्या परेशानी आ रही है, तब जाके आपने खरीदा होगा। तो sales के अंदर फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को हमेशा यूज़ करना, क्योंकि फॉलोअप बहुत पावरफुल चीज़ होती है। तीसरा पॉइंट जिसमें ज़्यादातर व्यापारी, ज़्यादातर बिजनेसमैन अपने व्यापार के अंदर sales के अंदर सबसे बड़ी गलती करते हैं, उसका नाम है unable to generate qualified leads, यानी कि सही आदमी को, यानी कि सही कस्टमर को लेके नहीं आ पाते। सही कस्टमर आपके पास कब आएगा? जब आपको पता होगा कि आपका आइडल कस्टमर है कौन। देखो, अगर सही कस्टमर नहीं आएगा ना तो उसका इंपैक्ट क्या होगा? आप मार्केटिंग करोगे, ऐड लगाओगे, कस्टमर आपके पास सही नहीं आएगा तो आपका मोरल डाउन होगा, पैसा भी खत्म होगा, आपकी sales की टीम की सैलरी भी जाएगी, आपका बिजनेस का एक्सपेंस भी जाएगा, लेकिन आपके पास sales नहीं आएंगी क्योंकि आपके पास सही कस्टमर नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर एक सेल्समैन को ऑडी कार बेचनी है तो उसके लिए सही कस्टमर कौन है? वो कस्टमर जो महीने के पचास हज़ार कमाता है, तीस हज़ार कमाता है, जो गांव में रहता है, जो मिडिल क्लास फैमिली का है, कि वो उसको कार बेचेगा या फिर वो उसको कार बेचेगा जो बिजनेस करता है, जिसकी महीने की जो इनकम है दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख से ऊपर है, जिसका करोड़ों का टर्नओवर है, जो अच्छा खासा व्यापार करता है, जो बिजनेस करता है, वो उसका सही कस्टमर है, ना कि कोई दूसरा आदमी, आम आदमी। तो सही कस्टमर आपका कौन है ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपका जो आइडल कस्टमर है ना उसका अवतार आपके पास होना चाहिए। कि कस्टमर की प्रोफाइल देखो क्या है ना, अगर आप कस्टमर की प्रोफाइल नहीं बनाओगे, आपको सॉल्यूशन दे रहा हूं, अगर आप कस्टमर की प्रोफाइल नहीं बनाओगे तो आपके पास हाई क्वालिटी लीड नहीं आएगी। हाई क्वालिटी का लीड का मतलब होता है वो पोटेंशियल कस्टमर जो आपका प्रोडक्ट खरीदना चाहता है, जो खरीद सकता है, जो पैसे आपको दे सकता है, वही आपका सही कस्टमर है, जिसकी नीड भी है, जिसके पास पैसा भी है और उसको उस चीज़ की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है, वही आपका राइट कस्टमर है, वही हाई क्वालिटी लीड्स मानी जाती हैं, जिससे आपका बिजनेस बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता है। तो सॉल्यूशन ये है, अपने आइडल कस्टमर का, यानी कि आइडल जो आपका कस्टमर है, आई सी पी यानी कि आइडल कस्टमर प्रोफाइल आपको बनानी चाहिए कि आपका कस्टमर एक्चुअल में है कौन, है ना। हाई क्वालिटी लीड्स के ऊपर आपको काम करना चाहिए कि मैं कौन से कस्टमर के लिए काम करूंगा। हाई क्वालिटी होनी चाहिए आपके प्रोडक्ट की, आपके सर्विस की, आपके एड्स की, आपके एड कैंपेन की। रेलेवेंट कंटेंट आपका होना चाहिए। अगर आप कहीं सोशल मीडिया में ऐड लगा रहे हो, मार्केटिंग कर रहे हो, है ना, अगर आप कोई कैंपेन चला रहे हो, अगर आप कोई ऐड बना रहे हो, तो उसके अंदर रेलेवेंट कंटेंट होना चाहिए। अगर मैं आपको आज अपना वीडियो sales का प्रोग्राम बेचना चाहता हूं या फिर दूसरे प्रोग्राम बेचना चाहता हूं, तो मुझे आपको बिजनेस प्रॉब्लम सॉल्विंग कंटेंट देना पड़ेगा, तभी आप मेरा प्रोग्राम खरीदोगे, अदरवाइज आप नहीं खरीदोगे। तो रेलेवेंट कंटेंट मैं आपको दे रहा हूं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन इसको बोलते हैं, यानी कि एस ई ओ करना आप सीखो, जिससे आप अपने वेबसाइट को रैंक करवा सकते हो, आप अपने यूट्यूब चैनल को रैंक करवा सकते हो, आप अपने एड कैंपेन को रैंक करवा सकते हो। साथ में आपको पेड एड भी लगाने हैं, है ना। देखो क्या है ना, एक टाइम पहले ट्रेडिशनल मार्केटिंग चला करती थी जो बहुत महंगी होती थी। रेडियो में, है ना, रेडियो में अपना ऐड देना, प्रिंट में अपना ऐड देना, अखबार में अपना ऐड देना, होर्डिंग में अपना ऐड देना, ये बहुत महंगे होते थे। आज के समय में ऑनलाइन ऐड चलाना सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल माना जाता है।
तो आप डिजिटल एड चलाओ, है ना, उसके लिए एड कैंपेन लगाना सीखो। लीड स्कोरिंग, आपके जो लीड है उसकी स्कोरिंग क्या है, है ना, वो हॉट है, वार्म है, है ना, वो कोल्ड है, है ना, वो क्या है, है ना, वो आपको पता होना चाहिए कि मेरा कस्टमर कौन सा मेरे पास कस्टमर आ रहा है, आपको पता होना चाहिए। क्योंकि देखो क्या है ना, हाई क्वालिटी लीड को आप तभी मेजर कर पाओगे जब आप लीड स्कोरिंग करोगे। आपके पास खरीदने वाले कितने हैं, जानने वाले कितने हैं, समझने वाले कितने हैं, सोचने वाले कितने हैं और नहीं लेने वाले कितने हैं। इससे आपको पता लग जाएगा कि आपके ऐड की क्वालिटी कितनी अच्छी है। साथ में आप लोगों से पार्टनरशिप करो, कोलैबोरेशन करो, ताकि दूसरे का कस्टमर भी आपके पास आए। बड़े बड़े कंपनी से करते हैं। अगर आप मान लीजिए आज मैं किसी के साथ कोई वेबिनार या फिर मैं कोई पॉडकास्ट शूट करता हूँ, किसी का इंटरव्यू लेता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पर कोई अगर कोई बिजनेस करना सिखाता है और वो मेरे पास आता है या फिर मैं उसके पास जाता हूँ, तो हो सकता है उसके जो कस्टमर है वो मेरे कस्टमर बन जाए और मेरे जो कस्टमर है उसके कस्टमर बन जाए। हो नहीं सकता बल्कि होता ही है, क्योंकि आपके अगर टारगेट ऑडियंस सेम है तो आप उसको अपना आइटम बेच सकते हो, आप अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो कस्टमर को, दूसरे कस्टमर को, अगर आपका कस्टमर एक ही है तो। चौथी जो गलती करते हैं sales के अंदर व्यापारी वह है do not pay attention to old customer. ज़्यादातर लोग क्या करते हैं ना, अपने पुराने कस्टमर को एक बार बेचने के बाद उनके ऊपर ध्यान नहीं देते। याद रखना, नया कस्टमर लाना कई गुना महंगा पड़ता है बजाय कि पुराने कस्टमर को ही माल बेचना। पुराना कस्टमर आपको जानता भी है, आपको समझता भी है, आपके प्रोडक्ट को यूज़ भी करता है, तो वो आपको बेहतर समझता है। तो आपको पुराने कस्टमर के ऊपर भी ध्यान देना है, उसको भी आपको अटेंशन देनी है, उसको भी आपको क्रॉस सेलिंग अप सेलिंग करना ही करना है। इसका बेनिफिट क्या होगा, अगर आप अपने पुराने कस्टमर को खुश करोगे, उसको ही माल बेचोगे, तो आपकी जो sales है वो पच्चीस परसेंट से पैंतालीस परसेंट तक बढ़ जाती है। नया कस्टमर तो लाना ही है, साथ में पुराने कस्टमर को भी हमें लगातार कुछ ना कुछ बेचते रहना है। तो अपने पुराने कस्टमर को रिटेन करने का तरीका क्या है कि उसको रिवॉर्ड दो, उसको लॉयल्टी बैजेस दो या लॉयल्टी कार्ड दो कि वो आपका पुराना कस्टमर है, उसको अच्छा ट्रीटमेंट दो, उसको बेस्ट ट्रीटमेंट दो, उसको स्पेशल ट्रीटमेंट दो। उसी के साथ साथ रेगुलर उससे कम्युनिकेशन करते रहो, बातचीत करते रहो, उससे फीडबैक लेते रहो, साथ में उसको एक्सीलेंस कस्टमर सपोर्ट देते रहो। देखो क्या है ना, पुराना कस्टमर अगर आपका खुश है आपसे तो दस कस्टमर लेके आएगा, वो आपका एडवोकेट बन जाएगा। लेकिन अगर पुराना कस्टमर ही आपसे नाराज़ हो जाएगा ना, फिर वो आपके पास नए कस्टमर लेके नहीं आएगा। तो नए कस्टमर को लाना कई गुना महंगा पड़ता है बजाय कि पुराने कस्टमर के साथ काम करना, वो सस्ता पड़ता है। इसलिए पुराने कस्टमर के ऊपर भी ध्यान दो। पांचवी जो गलती करते हैं sales के लोग, पांचवी जो गलती करते हैं व्यापारी अपने बिजनेस के अंदर, वो है unable to sell product according to customer need. यानी कि कस्टमर के नीड के हिसाब से वो प्रोडक्ट नहीं बेचते। मेरी नीड है एक अच्छी गाड़ी, बेहतरीन गाड़ी, जिससे है ना मैं अपने आप को है ना लोगों के सामने रिप्रेजेंट कर पाऊँ, मैं लोगों के सामने उसको लेके जा पाऊँ, मैं उससे मेरी ब्रांड आइडेंटिटी भी बढ़े। लेकिन आप मुझे कोई दूसरी गाड़ी बेच रहे हो जिससे ना तो मुझे कोई बेनिफिट होने वाला है, ना ही मेरी ब्रांड आइडेंटिटी अच्छी होने वाली है, बल्कि मेरी ब्रांड आइडेंटिटी लो होने वाली है। अगर मुझे एक अच्छी हाई एंड कार चाहिए, मेरी नीड है कि मैं हाई एंड कार लूँ पंद्रह से बीस लाख के अंदर, और मुझे आप आठ से दस लाख रुपये की कार दिखा रहे हो जो मेरे बिजनेस गोल को मीट नहीं करती है, जो उसे बीट नहीं करती है, यानी कि वो मेरी नीड को सपोर्ट नहीं कर रही है, तो मैं उसको नहीं खरीदूंगा। तो कस्टमर के नीड को समझने के लिए कस्टमर के साथ कंडक्ट करो सर्विस, उससे फीडबैक लो, कस्टमर को एनालाइज करो, उसका बिहेवियर पैटर्न देखो, उसका डेटा एनालाइज करो, किस कस्टमर को क्या चाहिए, ऐसे कस्टमर को किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, मैं ऐसा कौन सा प्रोडक्ट बेच रहा हूँ, मेरा आइडियल कस्टमर कौन है। जो आपका आइडियल कस्टमर है उसको आप बेहतरीन बेच पाओगे, क्योंकि आपको पता है भाई ये ले लेगा। अगर आपको पता है कि भाई मुझे अपना प्रोडक्ट या फिर मुझे अपनी गाड़ी पंद्रह से बीस लाख रुपए की जिसको कार चाहिए उसको ही बेचनी है, तो उसको आप बजट पूछ के उसको आप अच्छा बेच सकते हो। अगर आप कोई ऐसे इंसान को बेच रहे हो जो बेचारा आठ दस लाख की गाड़ी लेने के लिए आया था, उसको आप बीस लाख की गाड़ी बेचोगे तो नहीं लेगा वो, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। लेकिन अगर आपको पता है कि भाई साहब मेरा पंद्रह से बीस लाख वाला कस्टमर कौन है और मुझे उसे कैसे अप्रोच करके बात करना है, उसका डेटा आपके पास है, उसको मॉनिटर कर रहे हो कस्टमर को, है ना, कस्टमर सपोर्ट को आप देख रहे हो कि कस्टमर सपोर्ट से लोग क्या पूछ रहे हैं, कस्टमर कैसे आ रहे हैं मेरे पास, है ना, उसका डेटा क्या है, फीडबैक क्या है, मैं उसे क्या बेच सकता हूँ, जो मेरे कॉम्पिटिटर हैं वो कैसे कस्टमर को बेच रहे हैं, इंडस्ट्री का ट्रेंड क्या है। तो ये आपको आपके राइट कस्टमर को यानी कि इसकी नीड को समझने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। उसके पेन पॉइंट को आइडेंटिफाई करो, उसका एक्चुअल पेन पॉइंट क्या है। पेन पॉइंट पेन पॉइंट का मतलब जिससे कस्टमर परेशान है। अगर आपने उस पेन पॉइंट को समझ लिया तो कस्टमर आपके साथ जुड़ा रहेगा, आपसे प्रोडक्ट लगातार खरीदता रहेगा। कस्टमर से सवाल पूछो, राइट सवाल पूछो, राइट उससे फीडबैक लो, जिससे कस्टमर आपको इंप्रूवमेंट की कई सारी बातें बताएगा, जिससे आप अपने बिजनेस को अच्छा खासा बूम कर सकते हो। लेकिन अगर आप बिजनेस के अंदर वीडियो sales सीखना चाहते हो, कैसे आप अपने आप को बिजनेस सेल के माध्यम से ग्रो कर सकते हो, sales को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर सकते हो, हिडन फॉलोअप सीख सकते हो, तो आपको मेरे वीडियो sales प्रोग्राम को जरूर एक्सेस करना चाहिए। उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तब तक आपसे मिलते हैं दूसरी वीडियो में, क्योंकि मैंने ऐसी बहुत सारी वीडियो अपने प्लेलिस्ट के अंदर बना रखी है, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तो मिलते हैं आपसे उस प्लेलिस्ट के अंदर, उन वीडियोस के अंदर। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।